Hello my dear students, I hope you are doing great. सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, whatever you feel comfortable with. Dear students, most welcome to Maa's Blessing Academy, आपका अपना चैनल जिसमें हम English और English की ऑटोनॉमी के बारे में पढ़ रहे हैं, एंड English एंड ऑटोनॉमी, जिसमें हम English की Grammar की वो सभी चीज़ों को बारीकी से समझ रहे हैं, अच्छे से समझ रहे हैं, जो कहीं ना कहीं हमारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी होता है, हमारा General English के लिए बहुत ज़रूरी होता है, हमारे रेगुलर यूजेस के लिए बहुत ज़रूरी होता है। और कई बार हमें बहुत बारीकी से हमें पता नहीं लगता है, और जो भी हम बोलते हैं हमें लगता है कि हम English अच्छा बोल रहे हैं। Whatever we speak we feel like yes we are speaking English, yes yo like that, yeah. So but there are many mistakes where actually intentionally, unintentionally, knowingly, unknowingly we do that. So that's what we are working on. हम उसी के ऊपर काम कर रहे हैं जो गलतियां हम जाने अनजाने में कर बैठे हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। यस, सो ये पार्ट सेकंड है। इससे पहले Prepositions के ऊपर हमने पार्ट बना दिया है, अगर आपने वो पार्ट नहीं देखा है तो पहले जाकर वो पार्ट देखिए, अगर आप देख चुके हैं तो I am very thankful to you. इससे पहले भी आपसे लगातार मैं आपका ग्रेटिट्यूड शो करता रहा हूँ कि लगातार आपका लव बना हुआ है, प्यार बना हुआ है, आपकी कृपा बनी हुई है, आशीर्वाद बना हुआ है। ठीक है, यस, तो topic of the day dear students, rule for prepositions, verbal ability. Rules for prepositions, prepositions के रूल्स के बारे में पढ़ रहे हैं, जो एक छोटी सी चीज़ें होती हैं, कई बार हम जाने अनजाने बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो जाती हैं हमारे सामने कि हमें पता नहीं लगता है, तो हम बारीकी से रूल्स वाइज हम उसको स्टडी करेंगे। और इस क्लास के अंदर हम इन, ऑन, एट और बाय कहाँ कहाँ यूज करते हैं, क्या क्या कंडीशन होती है, कैसे कैसे लोकेशन होती है, हम उसके बारे में पढ़ते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। Yes, so linking like a hook and eye, आप पोएम देख रहे होंगे ऊपर एक छोटी सी, in and out and for any by, bird in nest and rose on tree, gift for you and sit by me. So यहाँ पे आपको इन दिख रहा है, आउट दिख रहा है, फॉर दिख रहा है, बाय दिख रहा है, इन दिख रहा है, ऑन दिख रहा है, बाय दिख रहा है, है ना। तो बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे Prepositions हैं। ठीक है, देखिए इन जो ये आर्टिकल्स जिसके बारे में हम अभी पढ़ने जा रहे हैं, as there are no rules when at, in और on are used, we recommend to remember phrase with the prepositions. ऐसे बहुत सारे Prepositions हैं जिसके रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं। पिछली बार भी जो हमने Prepositions करे हैं बाकायदा हमने रूल्स के हिसाब से समझे हैं, लेकिन ऐसे जो मैंने इसको एक ही स्लाइड में रखा है, इस वीडियो के अंदर रखा है, एट, इन, ऑन। यहाँ पे डियर स्टूडेंट्स रूल्स नहीं होते हैं, तो यहाँ पे आपको रिकमेंड किया जाता है, आपको सजेस्ट किया जाता है कि जो सेंटेंसेस हैं किस तरह से बन रहे हैं, फ्रेजेस किस तरह से बन रहे हैं, आप उसको बहुत बारीक बारीकी से समझ लें। ठीक है, देखिए in general we use at for a point. अगर किसी चीज को पॉइंट करना होता है तो हम एट का इस्तेमाल करते हैं। In for an enclosed space, in for an enclosed space, कहीं जब हम इनक्लोज्ड स्पेस के बारे में बात करते हैं, किसी जगह के बारे में बात करते हैं, कहीं जब हम किसी के अंदर की बात करते हैं, तब हम वहाँ इन यूज करते हैं। On for a surface, on हम यूज करते हैं किसी चीज से ऊपर के लिए, सरफेस के लिए बात करते हैं। ठीक है, देख लेते हैं।
So prepositional phrases in, on, at, by, यहाँ पे बाय को भी हमने ऐड किया है। तो इन हम कहाँ कहाँ यूज करते हैं? In time. I hope you are learning it in time. I hope you will complete the grammar part in time. ठीक है, इन डिमांड, what ever, लाइक आज इसकी बहुत डिमांड चल रही है, आज इन सब, आज ये वाली मूवी बहुत डिमांड में है, ये वाला एक्टर बहुत डिमांड में है। हम देखते हैं अक्सर जब हम वन डे मैच देखते हैं, आईपीएल वगैरह देखते हैं कि ये क्रिकेट के इस बैटमैन की बहुत डिमांड है, ये बॉलर की बहुत डिमांड है, है ना। So he is in demand, she is in demand, his voice is on demand, like that. In of focus, in an uproar, in answer to, in anticipation of, in arrears of, in danger, in depth. इसी की तरह same on, on watch, on schedule, on the record, on the road, on the oath, on pen. So ये आप वीडियो को पॉज करके आप स्क्रीनशॉट लेके बाकायदा इस चीज़ों को अच्छे से देख लीजिए कि कहाँ कहाँ आता है। और यस, आप हो सकता है तो इन स्लाइड्स के साथ जब आप स्क्रीनशॉट लेते हैं तो इसके साथ आप सिंसियरली सेंटेंसेस बनाने की कोशिश करें। आपके कमेंट सेशन ओपन है, आप वहाँ पे मुझे सेंटेंसेस बाकायदा बता सकते हैं, अगर कुछ गलत है आप वहाँ पे भी पूछ सकते हैं, ठीक है। वरना एक जो पार्ट वाला पार्ट, जो आपका जो ग्रामर वाला पार्ट है वो बिना प्रैक्टिस के पूरा हो ही नहीं सकता है। तो आप इन सब के ऊपर कोशिश कीजिए कि आप सेंटेंसेस बना सकें, ठीक है। Yes, so at point, at the corner, at the bus stop, at the door, at the top of the page, at the end of the road, at the entrance, that's what we use for the at. At enclosed, as हमने पहले कहा कि इन जो है बेसिकली इनक्लोज्ड स्पेस के लिए यूज होता है, जैसे in the garden, in London, I am in Delhi, these days I am in Delhi, I was in Hyderabad, I am in London, I was in Paris, in France, in a box, in my pocket, in my wallet. Okay, so like that. On surface, on को कहाँ यूज करते हैं? सरफेस को लिए यूज करते हैं। On the wall, on the wall, on the ceiling, on the door, on the cover, on the floor, on the carpet, like that. तो हम ये इससे रिलेटेड आपको बहुत सारे सेंटेंसेस हैं जो आप अगर ऑब्जेक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं तो लगातार वो बनते जाते हैं, ठीक है। प्रीपोजिशन प्लेस इन के लिए जैसे in a car, in a taxi, I am in a car, I am in a taxi. Suppose if you are talking to your friend and suggesting where are you, if your friend is asking where are you, कहाँ हो आप, तो आप जवाब देते हैं I am in a car, I am in a car, मैं वाहन में हूँ, गाड़ी में हूँ, कार में हूँ, ऐसे आप बताते हैं, ठीक है। In a taxi, in Park Street, in a row, in the sky. जैसे अक्सर आप देख रहे हैं कि आप बहुत सारे जब पार्ट है, या वो डिमोनेटाइजेशन वाला पार्ट था, सबको लाइन में लगना पड़ा था, या स्कूल के प्रेयर वाला पार्ट होता है, अगर आप स्कूल में हैं तो वहाँ पे प्रेयर के लिए हम स्कूल में खड़े होते हैं, आ, लाइन में खड़े होते हैं, तो in a row, in a queue, in the sky, twinkle twinkle little star, हाँ, how I wonder what you are, up above the world so high, like a diamond in the sky, तो वहां पे क्या, in the sky, in the newspaper कुछ आया है जैसे आर्टिकल, तो इन से आप देख रहे हैं कि कोई चीज जब किसी के अंदर होता है। In a helicopter, in a lift, in a boat, in the bathroom, in Paris, in the world, in the kitchen, like that हम इनका इस्तेमाल करते हैं जब कोई सामान किसी के अंदर होता है, किसी चीज के अंदर होता है, ठीक है। We sit in the room, I see a house in the picture. Example है, I see a house in the picture, मुझे उस फोटो के अंदर एक घर दिखाई दे रहा है, ठीक है। There are trout in the river, ठीक है। He lives in Delhi, he lives in Delhi. I found the picture in the paper. देखिए आप इसके साथ साथ आपको क्या चीजें और ज्यादा नजर आ रही हैं कि यहाँ पे आपको the, the paper, he lives in Delhi, यहाँ पे he lives in the Delhi नहीं आ रहा है। तो आर्टिकल वाला जो रूल्स जब हमने किया था, अगर आप आर्टिकल अच्छे से समझ चुके हैं, अगर नहीं देखी है वो वीडियोस तो आर्टिकल वाली वीडियोस को जाके एक बार देख लीजिए, जिसमें हमने समझाया है कि जहाँ पे कहाँ कहाँ ए लगना है, कहाँ कहाँ एन लगना है, कहाँ कहाँ डी लगना है और किसके साथ ए एन डी तीनों ही आर्टिकल नहीं आते हैं, मीन्स नॉट दी आर्टिकल वाला पार्ट होता है, ठीक है। There is a big tree in the middle of the garden, there is a big tree in the middle of the garden, ये इस डिस्प्ले से आपके कहीं ना कहीं हिडन हो रहा होगा। There is a big tree in the middle of the garden, तो हम बता रहे हैं कि वहां पे एक पेड़ है जो बीचों बीच गार्डन के है, ठीक है। Prepositions ऑन कहाँ कहाँ यूज करते हैं, examples list of common preposition of place in English. Prepositions of place on, हम जैसे बोलते हैं on a bus, on the way, I am on the way, where are you, I am on the way, just coming there, just reaching there, I am just on my way, on my way, on the way we use for जब हमें कहना होता है, अगर आप हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स हैं या नॉन इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स हैं तो here you have to understand that you use on the way और on my way when you are coming, means you have left from your place and you are coming somewhere. So अगर वो डेस्टिनेशन वाला पार्ट जो है वहां से किसी का कॉल आ रहा है, कोई पूछ रहा है कि where are you, I am on the way to that particular final destination, ठीक है। On the left, the something is on my left, something is on my right, ठीक है, on the left, on the right, ठीक है, on a ship, on a plane, on the train, like that. और यहाँ देख रहे हैं ऑन अ बाइसिकल, अब यह एक छोटी सी पुन्नी माइस दिखाई दे रही है, Punni the mice is on the box, where is she और where is it, it is on the box. On a motor bike, on a motor bike, on a horse, on an elephant. अब यहाँ पे आपको पता लग रहा है कि एन एलिफेंट क्यों लगाया है हमने, क्योंकि जाहिर सी बात है यहाँ पे एलिफेंट लगाया है, ये आर्टिकल है, एन साउंड कर रहा है, ठीक है। On television, on the second floor, ठीक है। आगे देखते हैं एट, एट कहाँ कहाँ यूज करते हैं, अभी बताया, जो चीजें हमें पॉइंटिंग करना होता है बेसिकली किसी के बारे में। डोंट लुक एट मी, इतनी गंदी तरह से मेरी तरफ मत देखो, अगर तुम ढंग से नहीं देख सकते तो मुझे तुमसे बात ही नहीं करना है। Don't want to talk to you, don't look at me like that, I don't want see your face, don't look at me, मुझे मत देखो ऐसे, मुझे नहीं पसंद ऐसे तुम्हारा मुंह सड़ा के देखना। यूजुअली हम जनरली हम ऐसी बात करते हैं, ठीक है। तो डोंट लुक एट मी या look at her how beautiful she is. Usually जब हम बोलते हैं कि देखो वो कितनी प्यारी है, लुक एट हर वॉइस, तो बात हम यहाँ पे कर रहे हैं वॉइस, मतलब वॉइस तो हम सुन सकते हैं, देख कैसे सकते हैं, लेकिन यहाँ हम बात अटेंशन लेके जाने की बात कर रहे हैं कि look at her voice, how beautiful she is, how beautiful she sings, है ना। तो at reception, at the side, at the bottom, at the top, at college, at university, like that हम यूज करते हैं जब किसी को हम पॉइंटिंग आउट कराना होता है, ठीक है। आप देख रहे हैं at school, I am at school, I am at at my work, I am at my masi's place, I am at my maternal uncle's place, like that we use at the door, at a concert, at the dinner. तो एग्जाम्पल देख लेते हैं कुछ, इससे रिलेटेड आपको कनेक्ट करने के लिए ज़रूरी हो जाएगा और बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है। She sits at the desk, she sits at the desk. अब यहाँ पे ऑन यूज नहीं कर रहे हैं, she sits on the desk, at the desk, because pointing out, we are pointing out the desk. Open your books at page number 10. So basically we are pointing out at page number 10. बच्चों बुक खोलो 10 पेज नंबर पर, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं इन, ऑन, एट में स्पेसिफिकली एट आएगा, ठीक है। Look at the top of the page, जरा नजर दौड़ाओ और पेज के शुरुआती हिस्से पर देखो। Write this information at the beginning of the letter, write the information at the beginning of the letter. जब आप लेटर स्टार्ट कर रहे हैं तो आपका इंफॉर्मेशन वहां डालिए। जैसे हम जब सब्जेक्ट लिखते हैं, ठीक है, हम वहां पे प्रॉपरली डालते हैं ना कि किस चीज के लिए हम लिख रहे हैं, क्या पर्पज है हमारा लिखने का। तो write the information at the beginning of the letter. Can we meet at the corner of the street? अगर आपको कोई परेशानी ना हो, क्या हम वहाँ स्ट्रीट के कॉर्नर पर मिल सकते हैं, ठीक है। The children are at maternal grandmother's place. बच्चे जो हैं मैटरनल ग्रैंड मदर्स प्लेस। अब यहाँ पे मैटरनल क्यों यूज किया है, तो एक साथ के साथ आपकी vocabulary, vocabulary भी इंप्रूव होती चली जाएगी। मैटरनल यूज करते हैं बच्चों जब कोई चीज मम्मा की साइड की होती है, ठीक है। जैसे आप बोलेंगे अंकल, तो अंकल से तो पता नहीं लग रहा है, we don't understand that what type of uncle, which uncle you are talking about. Maybe like brother of your mother और may be brother of your father, तो कैसे पता लगेगा? तो maternal uncle and paternal uncle, maternal cousin, paternal cousin, maternal cousin sister, paternal cousin sister. We divide that maternal mamma side, paternal papa side. Okay, या तो अभी हमने पढ़ा प्यारे बच्चों इन, ऑन, ठीक है, एट, किस तरह से हम उसको यूज करते हैं। बेसिकली इसके लिए कोई रूल्स नहीं है, लेकिन बाकी सारे प्रीपोजिशन के लिए रूल्स है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं rules for prepositions below and above. Rules for preposition below and above. Below कहाँ यूज करते हैं, अबव कहाँ यूज करते हैं, अप कहाँ यूज करते हैं, डाउन कहाँ यूज करते हैं, इनके बीच में क्या डिफ्रेंसिएशन होती है, हम साथ के साथ पढ़ते चले जाएंगे। तो stay connected with Maa's Blessing Academy, stay connected with your Nabi sir, Lavi sir. Okay, thank you very much dear students, thank you very much for your support, thank you very much for everything.